नमस्कार, target WITH alok के साप्ताहिक करंट अफेयर्स के खास सेशन में आपका स्वागत है। मैं हूँ विवेक मिश्रा। अपने इस खास सेशन में हम बीते सप्ताह की उन बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं जिनका सीधा सरोकार आपकी परीक्षाओं से होता है। तो चलिए अपने इस खास कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। ऑस्ट्रेलिया ने परमाणु आपूर्ति समूह में भारत की सदस्यता के लिए मजबूत समर्थन जताया और विस्तारित संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की अस्थायी सदस्यता का समर्थन भी किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन के बीच हुए ऑनलाइन शिखर सम्मेलन के बाद जारी संयुक्त बयान में ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री ने यह जानकारी साझा किया। भारतीय वायुसेना ने पृथक परिवहन या आइसोलेटेड ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक एयरबोर्न रेस्क्यू पॉड का डिजाइन, विकास और निर्माण किया है। इसका उपयोग ऊंचाई वाले क्षेत्रों, अलग-अलग स्थानों और दूर दराज के क्षेत्रों से COVID-19 सहित गंभीर संक्रामक रोगियों को निकालने के लिए किया जाएगा। भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने आत्मनिर्भर भारत का समर्थन करते हुए कहा कि इस एयरबोर्न रेस्क्यू पॉड को बनाने में केवल स्वदेशी सामग्री का उपयोग किया गया है। इसके निर्माण में एविएशन प्रमाणित सामग्री का उपयोग करके इसे हल्के आइसोलेशन सिस्टम के रूप में विकसित किया गया है। इसमें रोगी को देखने के लिए एक पारदर्शी और टिकाऊ उच्च गुणवत्ता वाली प्लास्टिक सीट लगाई गई है जो मौजूदा मॉडलों की तुलना में बेहतर है। यह प्रणाली चिकित्सा निगरानी उपकरणों के साथ रोगी को वेंटिलेशन की सुविधा भी देती है। इसके अलावा यह हवाई परिवहन के दौरान कर्मचारियों को ग्राउंड क्रू सदस्यों में संक्रमण का जोखिम रोकने में भी सक्षम है। इसके साथ साथ इसमें जीवन रक्षक उपकरण भी मौजूद हैं। जीवन रक्षक उपकरणों में multipara monitor, pulse oximeter, infusion pumps आदि शामिल होते हैं। इसके साथ स्वास्थ्य कर्मियों को भी सुरक्षा के इंतजाम हैं। इसका डिजाइन स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, राष्ट्रीय प्रत्यायन बोर्ड और संयुक्त राज्य अमेरिका के रोग नियंत्रण केंद्र द्वारा जारी दिशा निर्देशों के आधार पर किया गया है। नोबेल पुरस्कार के एशिया संस्करण के रूप में माने जाने वाले रमन मैग्सेसे पुरस्कार को COVID-19 महामारी के चलते इस साल रद्द कर दिया गया है। यह केवल तीसरी बार है जब पिछले छह दशकों में यह वार्षिक पुरस्कार रद्द किया गया। इससे पहले साल 1970 में वित्तीय संकट, 1990 में फिलीपींस में आए भयानक भूकंप के कारण इस पुरस्कार को रद्द किया गया था। एशिया के व्यक्तियों एवं संस्थाओं को उनके अपने क्षेत्र में विशेष रूप से उल्लेखनीय कार्य के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। हाल में यह पुरस्कार पाने वाले raveesh kumar हैं। raveesh kumar को यह पुरस्कार साल 2019 में उनके उत्कृष्ट पत्रकारिता के लिए प्रदान किया गया था। raveesh kumar ndtv समाचार नेटवर्क के हिंदी समाचार चैनल ndtv इंडिया के संपादक हैं और चैनल के प्रमुख कार्यक्रमों जैसे हम लोग रवीश की रिपोर्ट को होस्ट कर रहे हैं। साल 2016 में द इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी 100 सबसे प्रभावशाली भारतीयों की सूची में raveesh kumar को जगह दी थी।
अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी ICC ने हाल ही में अपने खेलने के नियमों में अंतरिम बदलावों का ऐलान किया है। ICC ने गेंद को चमकाने के लिए लार के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दिया है। यह फैसला खिलाड़ी के स्वास्थ्य और कोरोना महामारी के खतरे को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। इस फैसले के बाद अगर कोई खिलाड़ी लार लगाता हुआ पाया गया तो पहले अंपायर द्वारा टीम और खिलाड़ी दोनों को चेतावनी दी जाएगी, लेकिन बार बार यह घटना दोहराने पर विपक्षी टीम को पाँच रन दे दिया जाएगा, यानी लार लगाने वाली टीम पर पाँच रन का जुर्माना लगाया जाएगा। साथ ही ICC द्वारा यह भी साफ किया गया है कि अगर टेस्ट मैच के दौरान किसी खिलाड़ी में कोरोना के लक्षण पाए जाते हैं तो उसके बदले दूसरे खिलाड़ी को खेलने की अनुमति दी जाएगी। ICC ने टेस्ट में सभी टीमों को अब दो के बदले तीन डीआरएस देने का फैसला किया है, जबकि वनडे और टी में दो रिव्यू लेने का अधिकार होगा। ICC ने आगे कहा कि टेस्ट मैच में खिलाड़ियों को अपने स्वेटर या जर्सी के अगले हिस्से पर 32 इंच के लोगो को लगाने की मंजूरी होगी। पहले यह केवल वनडे और टी में ही मान्य था। टेस्ट मैच में जर्सी पर लोगो लगाने के फैसले पर ICC ने तर्क दिया कि इससे आर्थिक नुकसान झेल रहे बोर्ड अतिरिक्त कमाई कर सकेंगे, जिससे वे कुछ हद तक नुकसान की भरपाई कर पाएँगे। अमेरिकी विदेश विभाग ने विश्व के विभिन्न देशों में धार्मिक स्वतंत्रता की स्थिति को दर्शाने वाली अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट अमेरिकी संसद में प्रस्तुत किया। यह रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता पर अमेरिकी आयोग यानी USCIRF द्वारा जारी किया जाता है। USCIRF अंतर्राष्ट्रीय मानकों के आधार पर वैश्विक स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन की निगरानी करता है और अमेरिकी राष्ट्रपति, विदेश मंत्री और अमेरिकी संसद को आवश्यक नीतियां बनाने की सिफारिश करता है। इस रिपोर्ट में चीन, पाकिस्तान, सऊदी अरब और भारत के साथ कुल चौदह देशों को विशेष चिंता वाले देशों यानी कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न यानी सीपीसी की सूची में शामिल किया गया है। आपको बताते चलें, जब किसी देश को विशेष चिंता वाले देश यानी सीपीसी के रूप में शामिल या नामित किया जाता है तो इसका अर्थ है उस देश में धार्मिक स्वतंत्रता का वर्तमान में व्यवस्थित तरीके से व्यापक पैमाने पर उल्लंघन किया जा रहा है। भारत को सीपीसी में शामिल करने का मुख्य कारण कश्मीर की संवैधानिक स्थिति, नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी CAA, राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर यानी nrc और mob linching को बताया गया है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में धार्मिक रूप से प्रेरित mob linching के मामलों तथा सांप्रदायिक हिंसा से संबंधित मामलों को कानूनविदों द्वारा कई बार अनदेखा किया गया है। साथ ही रिपोर्ट में गौरक्षा के नाम पर की जाने वाली भीड़ हिंसा की घटना और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ram mandir निर्माण के संबंध में दिए गए निर्णय और 2018 में सबरीमाला मंदिर में महिलाओं के प्रवेश के संबंध में दिए गए निर्णय पर रिपोर्ट में विस्तृत चर्चा की गई है।
पिछले महीने में एक सप्ताह के भीतर असम में दो लोगों को भीड़ ने जान से मार दिया था। इसी को ध्यान में रखकर अखिल पूर्वोत्तर कानूनी समूह ने मांग किया है कि एक ऐसा कानून बनाया जाए जो विशेषकर mob linching को रोकने में कारगर हो। जब अनियंत्रित भीड़ द्वारा किसी दोषी को उसके द्वारा किए गए किसी अपराध के लिए या मात्र अफवाहों के आधार पर बिना किसी अपराध किए ही पीट पीट कर मार दिया जाए तो भीड़ के इस कृत्य को ही mob linching या सामूहिक नरसंहार कहा जाता है। 5 जून 2020 को council of scientific and industrial research यानी csir और अटल इनोवेशन मिशन यानी एआईएम ने आपसी हित के क्षेत्रों में नवाचार और उद्यमिता की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए साथ मिलकर काम करने का निर्णय लिया है। CSIR incubator Atal innovation mission के तहत इस नई परियोजना में विश्व स्तर के स्टार्टअप का समर्थन करने के लिए काम करेंगे। साथ ही नवाचार के नए मॉडल लाने और csir नवाचार पार्क स्थापित करने के लिए मिलकर काम करेंगे। भारत के एक इंजीनियर ने इंटरनेट से नियंत्रित किया जाने वाला एक रोबोट विकसित किया है। यह रोबोट COVID-19 के रोगियों के इलाज करने वाले हॉस्पिटल की ज़रूरतों को पूरा करेगा। इस रोबोट का नाम कोरोबॉट रखा गया है। यह रोबोट स्वतंत्र रूप से भोजन, पेय पदार्थ, पानी, दवाइयाँ और अन्य स्वास्थ्य संबंधी सामग्री वितरित कर सकता है। साथ ही यह रोबोट नर्सों, कर्मचारियों या अन्य देखभाल करने वाले लोगों की सहायता के बिना ही मरीजों को स्वास्थ्य संबंधी बेहतर सलाह भी दे सकता है। इस रोबोट की तैनाती कल्याण के होली क्रॉस अस्पताल में किया गया है। उत्तराखंड के हल्द्वानी में एक biodiversity park खोला गया है क्योंकि राज्य की समृद्ध वनस्पति विरासत, जलवायु परिवर्तन, आवास नुकसान और विकास गतिविधियों से खतरे का सामना कर रही थी। इसकी स्थापना विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर किया गया। इस पार्क में 40 विषयगत खंड हैं। इसमें फल, पौधे, औषधि और वाणिज्यिक महत्व के पौधे भी शामिल किए गए हैं। पार्क में ऐसे पौधों को भी शामिल किया गया है जिनका धार्मिक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व है। राज्य में बायोडाइवर्सिटी के क्षरण का मुख्य कारण देश के पहाड़ी क्षेत्रों में उत्पन्न होने वाले विशेष खाद्य उत्पादों की लोकप्रियता है। इन खाद्य पदार्थों को सुपर फ्रूट्स कहा जाता है, जिसमें पहाड़ियों को बागान में बदल दिया जाता है, लेकिन वनों के संरक्षण पर बहुत कम ध्यान दिया जाता है। विश्व आर्थिक मंच या world economic forum यानी WEF जनवरी 2021 में एक अद्वितीय ट्वीट समिट की मेजबानी करेगा। इसकी घोषणा 3 जून को की गई। The great reset theme पर आधारित यह अद्वितीय ट्वीट समिट स्विट्जरलैंड के दावोस में आयोजित की जाएगी। इस इक्यावनवें WEF शिखर सम्मेलन के मुख्य कार्यक्रम के दौरान दुनिया भर के 400 शहरों से वर्चुअल लिंकअप के माध्यम से भागीदारी सुनिश्चित की जाने की उम्मीद है।
डब्ल्यूईएफ के मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने कहा कि इस COVID-19 संकट ने चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए दुनिया में परिवर्तन की प्रक्रिया को तेज कर दिया है। उन्होंने आगे कहा कि विभिन्न देशों को यह सुनिश्चित करना होगा कि नई तकनीक मानव केंद्रित रहे, जिससे समस्त मानव समाज की सेवा की जा सके। महासागरीय महत्व से रूबरू होने और महासागरों के बढ़ते प्रदूषण के खतरे और उनके संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से प्रत्येक साल 8 जून को विश्व महासागर दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष इस दिवस के लिए एक खास थीम रखी जाती है। इस साल की थीम एक सतत महासागर के लिए नवाचार निर्धारित किया गया है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने आधिकारिक तौर पर इस दिवस को मनाने की मान्यता साल 2008 में दी थी। हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने गैरसैंण को राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में मंजूरी दी है। 8 जून को राज्यपाल बेबी रानी मौर्य से मंजूरी मिलने के बाद गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाने के लिए शासनादेश जारी कर दिया है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने मार्च 2020 में गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया था। अब उत्तराखंड उन राज्यों की सूची में शामिल हो गया है जिसकी दो या दो से अधिक राजधानियाँ हैं। आपको बताते चले कि आंध्र प्रदेश में तीन राजधानियों का प्रस्ताव है तो हिमाचल प्रदेश और महाराष्ट्र में दो दो राजधानियाँ हैं। जम्मू कश्मीर में भी दो राजधानियाँ हैं, लेकिन साल 2019 में इसे राज्य की सूची से हटाकर केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। वैश्विक रेटिंग एजेंसी फिच रेटिंग्स ने अनुमान लगाया है कि भारत की अर्थव्यवस्था अगले वित्त वर्ष में 9.5 फीसदी की वृद्धि दर के साथ आगे बढ़ेगी। इससे पहले फिच ने अनुमान लगाया था कि अप्रैल 2020 से चालू होने वाले वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी वृद्धि दर पाँच फीसदी पर आ जाएगी। फिच ने यह भी कहा कि 9.5 फीसदी की वृद्धि दर तभी संभव है जब देश स्वास्थ्य क्षेत्र में ज़्यादा गिरावट न दर्ज करे। फिच रेटिंग मूडीज और स्टैंडर्ड एंड पुअर्स के बाद विश्व की तीसरी सबसे बड़ी रेटिंग एजेंसी है। इसका मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क में स्थित है। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय ने शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर, कुल प्रजनन दर, जन्म के समय लिंगानुपात, बाल लिंगानुपात सहित बच्चों और महिलाओं के पोषण और स्वास्थ्य संबंधी मामलों की जाँच के लिए jaya jettely की अध्यक्षता में 10 सदस्यीय task force का गठन किया है। इस खास किस्म की task force में विभिन्न संबंधित विभागों के सचिवों को पदेन सदस्य के रूप में नॉमिनेट किया गया है। यह task force गर्भावस्था और जन्म के दौरान स्वास्थ्य और चिकित्सा, मां और बच्चे की चिकित्सकीय सेहत और पोषण की स्थिति के साथ साथ विवाह और मातृत्व की आयु के इन सभी के साथ सहसंबंध की भी समीक्षा करेगा। यह task force महिलाओं की उच्च शिक्षा को बढ़ावा देने के साथ साथ मौजूदा कानूनों में उपयुक्त संशोधन का सुझाव और अपनी सिफारिशों के लिए नए कानून भी सुझाएगा। वित्त मंत्री ने 2020-21 के बजट प्रस्तुति के दौरान task force के गठन की घोषणा किया था।
रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने हाल ही में साइबेरिया में आपातकाल लगाए जाने का ऐलान किया है। यह फैसला एक ऊर्जा संयंत्र भंडारण केंद्र से लगभग बीस हज़ार टन डीजल बहने के बाद लिया गया। यह घटना नॉरिल्स्क के बाहरी इलाके में स्थित ऊर्जा संयंत्र में हुआ, जो मास्को से लगभग 3000 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ईंधन को आम्बर नया नदी में मिलने से रोकने के अवरोधक और तमाम उपाय किए गए हैं। चूँकि इस नदी से एक झील निकलती है जो आगे जाकर दूसरी नदी से मिलती है, आगे चलकर यह नदी पर्यावरणीय रूप से संवेदनशील आर्कटिक महासागर की तरफ़ जाती है। हाल ही में ओडिशा सरकार ने vande utkal janani गीत को राज्यगान का दर्जा दिया है। इससे संबंधित प्रस्ताव को ओडिशा मंत्रिमंडल ने 7 जून को मंजूरी दे दी है। राज्यगान का दर्जा दिए जाने के बाद अब यह सभी सरकारी कार्यक्रमों और राज्य विधानसभा में बिना वाद्य यंत्र के बजाया जाएगा, लेकिन सभी सरकारी विद्यालयों, कॉलेजों और समारोहों में इसे वाद्य यंत्र के साथ बजाए जाने की अनुमति होगी। vande utkal janani एक देशभक्ति कविता है जो साल 1912 में कांता कवि लक्ष्मीकांत महापात्रा द्वारा लिखी गई थी। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी fssai ने साल 2019-20 का खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया है। इस सूचकांक में गुजरात, तमिलनाडु और महाराष्ट्र ने रैंकिंग में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। यह सूचकांक पाँच मापदंडों, खाद्य परीक्षण सुविधा, मानव संसाधन और संस्थागत डेटा, अनुपालन प्रशिक्षण और उपभोक्ता सशक्तिकरण के अलावा क्षमता निर्धारण के आधार पर तैयार किया गया है। छोटे राज्यों में गोवा ने प्रथम स्थान हासिल किया है। इसके बाद मणिपुर और मेघालय का स्थान आता है। केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़, दिल्ली और अंडमान निकोबार द्वीप समूह रैंकिंग में सबसे ऊपर हैं। खाद्य सुरक्षा सूचकांक विश्व खाद्य दिवस की थीम खाद्य सुरक्षा सबका व्यवसाय है को ध्यान में रखकर जारी किया गया है। हाल ही में उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने 6 जनवरी 1956 में लागू हुए उत्तर प्रदेश गोवध निवारण अधिनियम 1955 को सशक्त बनाने के लिए उत्तर प्रदेश गोवध निवारण संशोधन अध्यादेश 2020 को मंजूरी दे दी है। इस अधिनियम का उद्देश्य गोवध निवारण अधिनियम को संगठित और प्रभावी बनाकर गोवंशी पशुओं की रक्षा और गोकशी की घटनाओं से संबंधित अपराधों को पूर्णतः रोकना है। इसके साथ ही अब गो तस्करी में शामिल वाहनों के चालक, ऑपरेटर और स्वामी भी इस अधिनियम के दायरे में आ जाएँगे। इस अधिनियम में उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ उन्यासी और 2002 में भी संशोधन किया जा चुका है। 5 जून को एशियाई फुटबॉल परिसंघ यानी एएफसी की महिला फुटबॉल समिति की संपन्न हुई बैठक में फैसला लिया गया कि महिला एशियाई कप 2022 की मेजबानी अखिल भारतीय फुटबॉल करेगा। साल उन्नीस के बाद पहला मौका होगा जब भारत इस खेल प्रतियोगिता की मेजबानी करेगा। इस टूर्नामेंट में कुल 12 टीमें भाग लेंगी, जिन्हें पिछले चरण की आठ टीमों से बढ़ा दिया गया है। बतौर मेजबान भारत सीधे ही क्वालिफाई कर लेगा। गौरतलब है कि फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप की मेजबानी भी अखिल भारतीय फुटबॉल को सौंपा गया है। नवंबर 2020 में आयोजित होने वाली इस प्रतियोगिता को COVID-19 महामारी की वजह से 2021 में आयोजित किया जाएगा। इससे पहले भारत ने 2016 में एएफसी अंडर 16 चैंपियनशिप और 2017 में फीफा अंडर 17 विश्व कप की मेजबानी कर चुका है। हाल ही में दिल्ली के पूर्व कमिश्नर वेद मारवाह का सतासी साल की उम्र में निधन हो गया। श्री मारवाह झारखंड, मणिपुर और मिजोरम के राज्यपाल भी रह चुके हैं। मारवाह 1985 से 1988 तक दिल्ली पुलिस आयुक्त के पद पर तैनात थे। 1988 से 1990 के बीच राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के तीसरे महानिदेशक के तौर पर भी काम कर चुके हैं। श्री मारवाह ने uncivil wars, pathology of terrorism in India नाम की पुस्तक भी लिखा था। असम के तिनसुकिया जिले में स्थित बागजान तेल कुआँ में 9 जून को भीषण आग लग गई। आग लगने की वजह पिछले 14 दिनों से अनियंत्रित तरीके से गैस का रिसाव बताया जा रहा है। आग इतनी भीषण है कि उसकी लपटें 30 किलोमीटर से भी ज़्यादा दूर से देखी जा सकती हैं। ऑयल इंडिया लिमिटेड के बागजान गैस कुएँ में तेल के रिसाव के बाद गैस के रिसाव को रोकने के लिए सिंगापुर की फर्म को बुलाया गया है। हाल ही में बायोकॉन लिमिटेड की कार्यकारी अध्यक्ष किरण मजूमदार को साल 2020 के E Y world entrepreneur of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 41 देशों की 46 उद्यमियों में से यह पुरस्कार जीतने वाली भारत की पहली महिला उद्यमी और तीसरी भारतीय हैं। इसके अलावा अन्य दो भारतीय कोटक महिंद्रा के उदय कोटक और इन्फोसिस लिमिटेड के सह संस्थापक एन आर नारायण मूर्ति को भी इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किरण मजुमदार साल 2011 में सिंगापुर की हाई फ्लक्स लिमिटेड के ओलिविया लुम के बाद इस खिताब को जीतने वाली विश्व की दूसरी महिला हैं। बहुभाषावाद और सांस्कृतिक विविधता को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक साल 6 जून को संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस मनाया जाता है। रूसी भाषा दिवस को रूसी कवि अलेक्सांद्र पुश्किन के जन्मदिन के अवसर पर मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी यूनेस्को ने इस दिन को रूसी भाषा दिवस के तौर पर चुना है। गौरतलब है कि संयुक्त राष्ट्र भाषा दिवस का शुभारंभ साल 2010 में किया गया था। संयुक्त राष्ट्र की छह अलग अलग भाषाओं के लिए अलग अलग दिवस मनाए जाते हैं। अरबी भाषा दिवस 18 दिसंबर, चीनी भाषा दिवस 20 अप्रैल, अंग्रेजी और स्पेनिश भाषा दिवस 23 अप्रैल, फ्रांसीसी भाषा दिवस 20 अप्रैल और रूसी भाषा दिवस 6 जून को मनाया जाता है।
केंद्रीय मंत्री श्री जितेंद्र सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नवनिर्मित केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर लद्दाख के लिए प्रशासनिक अधिकरण यानी सीएटी की 18वीं खंडपीठ का उद्घाटन किया। इस व्यवस्था से प्रशासनिक न्यायाधिकरण के तहत आने वाली सरकारी कर्मचारियों को उनकी शिकायतों और सेवाओं के संबंध में त्वरित राहत मिलेगी। गौरतलब है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 323 ए के अंतर्गत प्रशासनिक अधिकरण 1985 के तहत इसका गठन 1985 में किया गया। इसका अध्यक्ष राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, जो उच्च न्यायालय के वर्तमान या सेवानिवृत्त न्यायाधीश होता है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष न्यायमूर्ति एल नरसिम्हा रेड्डी हैं। अध्यक्ष का कार्यकाल छह साल का होता है। हाल ही में भारत के मशहूर गीतकार javed akhtar को रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। उन्हें यह पुरस्कार आलोचनात्मक विचारधारा और तार्किक बयानों के लिए दिया गया। आपको बताते चले, javed akhtar इस अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार को पाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। गौरतलब है कि रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार साल 2003 से उस व्यक्ति को दिया जा रहा है जो सार्वजनिक रूप से तर्कसंगत धर्मनिरपेक्षता के मूल्यों को बनाए रखने की उद्घोषणा करता है। फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमको ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और पूरे न्यूज़ बुलेटिन का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।